Hello everyone, welcome to Vedantu NEET Toppers. I am Diksha Kaushal, your chemistry master teacher. And guys, आज हम करने वाले हैं physical chemistry के formulas को रिवाइज। लेकिन उसके पहले आपके लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ है कि आज रात को 12 बजे आपको यहाँ पे गौरव सर एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने वाले हैं। तो सभी बच्चे आज रात को 12 बजे यहीं पे हम आपको मिलेंगे, ठीक है जी। बहुत बड़ा सरप्राइज है तो उसका वेट जरूर करना, वर्थ इट है, ठीक है जी। ओके बच्चा, so let us start the revision. पहले आता है some basic concepts of chemistry. इसमें बेटा आपके पास मोल्स निकालने के तीन तरीके हैं। सबसे पहला मास, दूसरा है नंबर ऑफ पार्टिकल्स, तीसरा है वॉल्यूम। मास के लिए बेटा given mass by molar mass, number of particles by एक मोल में कितने पार्टिकल्स हैं, six point zero two two into ten raised to power twenty three. तीसरा है बेटा given volume by molar volume. Molar volume बेटा 22.4 होता है अगर आपको 1 एटीएम प्रेशर दिया है, 22.7 होता है अगर आपको 1 बार प्रेशर दिया है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है मोल फ्रैक्शन। आपके पास एक मिक्सचर है, उस मिक्सचर में यार आपने बहुत सारे कंपोनेंट्स डाले और आपको एक कंपोनेंट की मोल फ्रैक्शन निकालनी है, तो आपको उस कंपोनेंट के number of moles divided by सभी के सभी कंपोनेंट्स के जितने भी number of total number of moles आते हैं वो आपको डिवाइड कर दे रहे हैं। अब देखो बेटा जितने भी उसमें कंपोनेंट्स हो गए, अगर एन नंबर ऑफ कंपोनेंट्स है सभी की मोल फ्रैक्शन का सम आपके पास यूनिटी होता है। नेक्स्ट आपके पास आता है what is molality and what is molarity. तो याद रखना बेटा जिसमें रीटा आती है वहां पे वॉल्यूम होता है, R V R V R V R V, ठीक है। तो बेटा आपके पास जहां पे मोलैरिटी है वहां पे वॉल्यूम की बात करते हैं, और बेटा मोलैरिटी में सोल्यूशन की बात करते हैं, यहाँ पे सॉल्यूट की बात करते हैं। मतलब क्या है, दोनों में number of moles of solute है ऊपर, यहाँ पे number of moles of solute है ऊपर। मोलैरिटी में बेटा नीचे क्या है, volume of solution in litres, उसके यूनिट्स देख लो लीटर्स है, और यहाँ पे क्या है आपके पास mass of solvent in kilograms, not grams, kilograms है, ठीक है। उसके बाद बेटा अगर मोलालिटी दी हुई है मोलैरिटी निकालनी है, मोला-, मोलैरिटी दी हुई है मोलालिटी निकालनी है, एंड वाइसा वर्सा बेटा आपको ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है जिसमें डी आपके पास डेंसिटी है, डब्ल्यू आपके पास वेट है सॉल्यूट का। अब देखते हैं बेटा आगे आपके पास अगर आपको परसेंटेज निकालनी है, मैम परसेंटेज कैसे निकाले, तो देखो यार परसेंटेज मतलब 100, राइट। अब देखो यार ऊपर आपने सॉल्यूट रखना है, नीचे आपने सोल्यूशन रखना है, सॉल्यूट बाय सोल्यूशन आपने रखना है, तो बहुत ध्यान से इस चीज को देखना है बच्चा। अगर आपके पास डब्ल्यू बाई डब्ल्यू तो weight of solute by weight of solution into hundred, W by V है weight of solute divided by volume of solution, weight of V by V है तो volume of solute divided by volume of solution, सभी में इंटू 100 कर देना। और एक बात बताऊं, अगर आपके पास पीपीएम है, अगर आपके पास क्या है, अरे ये क्या हो जाता है कभी कभी, है ना, अगर बच्चा आपके पास पीपीएम है ना तो आपको इससे मल्टीप्लाई करना है टेन रेज टू पावर सिक्स से, ना कि 100 से, बस इतना सा डिफरेंस है। अब देखते हैं बेटा आगे आपके पास आता है लिमिटिंग रिएजेंट। लिमिटिंग रिएजेंट का बहुत इजी चीज है, आपको एक इक्वेशन गिवन होगी, जो भी इक्वेशन गिवन होगी ना उसको पहले बैलेंस कर लेना। बैलेंस कर ली, उसके बाद जो भी आपको गिवन होगा कि भाई तुम्हारे पास मैंने लैब में इतना मोल्स दिया, तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपके पास stoichiometric coefficient is 1 and 3 और गिवन आपके पास 2 एंड 3 है, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, given divided by stoichiometric coefficient that is 2 divided by 1, 9 divided by 3, इसकी वैल्यू आ जाएगी 2, इसकी वैल्यू आ जाएगी 3। जो स्मॉलर वैल्यू है वो आपकी आ जाती है लिमिटिंग रिएजेंट, यानी कि वो जल्दी कंज्यूम हो जाएगा। उसके बाद बेटा हम यहाँ पे बात करते हैं वेपर डेंसिटी की, that is equals to density of gas by density of H2। और बेटा according to ideal gas equation तो आपके पास मोलर गैस का वॉल्यूम, मोलर गैस वॉल्यूम कहाँ से बोल रहे हो, मोलर मास का molar mass of gas divided by molar mass of H2। अरे H2 का मोलर मास कितना होता है, 2 होता है ना, तो उसका simple formula molar mass is equals to 2 into vapour density, simply आपने यहाँ पे लगा देना है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है, अगर आपने दो सॉल्यूशंस को मिक्स कर लिया, दोनों के मोल्स तो सेम ही है, तो आपके पास इक्वेशन आती है M one V one is equals to M two V two, बहुत बार आपने देखी होगी। अब देखते हैं बेटा आपके पास percentage of element in compound बचपन से करते जा रहे हैं, तो बेटा जो भी आपके पास कंपाउंड है उसके बीच में एक एलिमेंट की आपको निकालनी है परसेंटेज, तो mass of element divided by mass of compound into hundred, percentage है तो 100 से मल्टीप्लाई। अब बेटा एन यहाँ पे क्या है मैम, क्या ये नंबर ऑफ मोल है? ना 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 ना, यहाँ पे ये है बेटा molar mass by empirical mass. जैसे आपके पास अगर ग्लूकोज है C six H twelve O six है, इसका बेटा एम्पेरिकल फार्मूला आपके पास होगा एच ओ, ये आपका एम्पेरिकल फार्मूला है, that is simplest whole number ratio में होता है। अब बेटा जब आप इस एन को एम्पेरिकल फार्मूला के नीचे लगाते हो तो आपके पास मॉलिक्यूलर फार्मूला की वैल्यू निकल के आ जाती है। हम इसको एक टेबल मैनर में सॉल्व करते हैं, डोंट वरी, physical chemistry का हर एक चैप्टर बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाला है, डोंट वरी अबाउट दैट। अब देखो बेटा आपके पास एन फैक्टर आता है, एन फैक्टर बेटा एलिमेंट्स के लिए वैलेंसी होती है, सॉल्ट्स के लिए कैटायन और एनायन होता है, एसिड्स के लिए एच पॉजिटिव कितना यहाँ पे लूज हो रहा है और बेसिस के लिए कितना गेन हो रहा है, that is the N factor. अब यहाँ पे एन फैक्टर की हेल्प से हम नॉर्मेलिटी से मोलारिटी कैसे जाएंगे, normality is equals to N factor into molarity. और बेटा यहाँ पे एक और चीज होती है, that is number of gram equivalent is equals to N factor into number of moles. Molarity के लिए जिस जो अहमियत नंबर ऑफ मोल्स की है वही अहमियत आपके पास नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स की है नॉर्मेलिटी के लिए, याद रखना ये। अब बेटा आते हैं next chapter, that is structure of atom. Structure of atom में बेटा कुछ ऐसे formulas हैं जो डायरेक्टली आपको न्यूमेरिकल फॉर्म में आ जाएंगे, वैल्यू पुट करनी है, आंसर आ जाएगा। देखो बेटा आपके पास पहले तो ये आता है इक्वेशन, इसमें देखो आपके पास जो एक्स है वो एलिमेंट है, ए आपके पास मास नंबर है, N is number of neutrons plus protons, and बेटा जेड आपके पास एटॉमिक नंबर है, ये आपके पास नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के इक्वल होता है एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के इक्वल होता है। कब होता है बेटा याद रखना, तब इक्वल होता है जब आपके पास न्यूट्रल एटम है, ना कि कोई आयनिक, कोई आयन में फॉर्म में नहीं होना चाहिए वो। अब बेटा आपके पास नेक्स्ट आता है This is photo electric effect. Photo electric effect में H mu is equals to H mu naught plus half m v square. Half m v square बेटा आपके पास मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है। एच म्यू नॉट ये बच्चा आपके पास पूरा का पूरा वेव फंक्शन, वर्क फंक्शन होता है। एंड बेटा जो म्यू नॉट है that is your threshold frequency. अब देखो बेटा इसी हाफ एम वी स्क्वायर से हम स्टॉपिंग पोटेंशियल भी निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास आता है ई एम वेव के, ई एम वेव्स के लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के लिए आपके पास कुछ formulas है। Is equals to H mu H C by lambda, mu is equals to C by lambda. बेटा आपके पास frequency one by T time period होती है एंड आपके पास wave number is one by lambda. उसके बाद बेटा बात करते हैं मैटर वेव्स की। डी ब्रोगली इक्वेशन है बहुत important, lambda is equals to H by m v, v is the velocity. बेटा ये आपके पास हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है। ये वाला फॉर्मूला तो बेटा सारी दुनिया जानती है, लेकिन ये वाला फॉर्मूला जरा ध्यान से देख लेना। यहाँ पे डेल्टा ई डेल्टा टी आ जाएगा, सेम वही चीज है। उसके बाद बेटा आपके पास आता है बोहर्स मॉडल। इसमें बेटा आपके पास M V R is equals to N H by two pi H, बेटा यहाँ पे अपना प्लैंक कांस्टेंट होता है। ई वी को जूल में कैसे कन्वर्ट करते हैं ये आपको पता होना चाहिए। एनर्जी, रेडियस एंड वेलोसिटी कैसे निकालते हैं बेटा, इसमें जो एन है आपके पास that is the orbit number, right, and Z आपके पास एटॉमिक नंबर है। एंड बेटा यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी होती है that is directly proportional to Z square, inversely proportional to N Q. सारे formulas अच्छे से आपको पता होने चाहिए, ठीक है जी। उसके बाद बेटा नेक्स्ट आपके पास आता है this is R is Rydberg constant, right. Rydberg constant R की क्या वैल्यू है, not gas constant, Rydberg constant. R की क्या वैल्यू है, वन बाय आर की क्या वैल्यू, सब कुछ पता होना चाहिए। जेड बेटा again that is atomic number. ये आपको बेटा वेव नंबर भी यहाँ से पूछा जा सकता है। एन वन यहाँ पे बेटा लोअर, जहां से हायर से कहाँ पे आ रही है, ठीक है। अब देखो यार एन वन को निकालने की और भी बहुत सारी चीजें आपको ये सीरीज गिवन हो सकती है, लाइमन, बाल्मर, पाशन, ब्रैकेट, पीफंड। अच्छा, इसमें यार आपको ये भी गिवन हो सकता है कि यहाँ पे ना एन वन की वैल्यूज है, लाइमन के लिए एन वन वन है, यहाँ पे एन वन टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है। आपको यहाँ पे ये भी गिवन हो सकता है कि आपके पास एक कोई लाइन है that is in the visible range, visible range में तो बाल्मर है, that is in the UV range, यहाँ पे तो लाइमन है, तो वहां से आपको एन वन की वैल्यू पता लग जाएगी, ऐसे भी खेल सकते हैं। अब देखो आगे बेटा number of spectral line N, N minus one by two होती है, सिंपल यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कर देना। क्वांटम नंबर बेटा यहाँ पे N is principal quantum number, L is azimuthal quantum number, M for magnetic quantum number, S for spin quantum number. तो देखते हैं बेटा अगर आपको शेल के बीच में ऑर्बिटल निकालने हैं तो एन स्क्वायर, अगर बेटा इलेक्ट्रॉन निकालने हैं उसका डबल कर देना, अगर आपको सबशेल के बीच में ऑर्बिटल निकालने हैं टू एल प्लस वन, अगर बेटा इसके इलेक्ट्रॉन निकालने हैं उसको डबल कर देना। अब देखो बेटा ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम बेटा एल के शेप में आता है और स्पिन, स्पिन मोमेंटम जो है आपका एन के रिस्पेक्ट में आता है। अब देखो नेक्स्ट आपके पास आता है नोड्स कैसे निकालने, रेडियल नोड्स बेटा N minus L minus one and angular node is L. अगर आपको टोटल किसी ने बोला हो that will be N minus one. Simple सीधा सीधा ये सारी वैल्यूज डालनी है और आंसर निकल के आ जाना है, बहुत सिंपल है, राइट। नेक्स्ट आता है बेटा आपके पास इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम को जरा ध्यान से देखो, ये आपके पास बेटा इक्वेशन है, ऊपर प्रोडक्ट्स नीचे reactants, raise to the power stoichiometric coefficient जिसके साथ साथ है, ये जो बेटा होता है ना ये स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट होता है। अब देखो अगर इनके एक्टिव मासेस, मतलब अगर यहाँ पे आपको एक्वस मीडियम है तो इसमें आपको कॉन्सेंट्रेशन फिल करनी है। अगर बेटा गैशियस है तो प्रेशर फिल करना है, सॉलिड के लिए कॉन्सेंट्रेशन हमेशा वन होती है। अब बेटा अगर प्रेशर होगा केपी होगा, कॉन्सेंट्रेशन होगी केसी होगा, और इन दोनों की बेटा जो आपके पास वैल्यूज हैं आपस में इस तरीके से रिलेटेड होती है, जिसमें डेल्टा एनजी आपके पास number of moles of gas के निकालने, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, दोनों गैस के होने चाहिए, ठीक है जी। और बेटा के इक्विलिब्रियम आपका फॉरवर्ड बाय बैकवर्ड रिएक्शन के कांस्टेंट के इक्वल होता है, राइट। उसके बाद बेटा आपके पास आर की कुछ वैल्यूज हैं, देन पीएच बेटा कॉन्सेंट्रेशन से कैसे रिलेटेड है, पीओएच कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओएच से कैसे रिलेटेड है। लॉग के बेटा अगर आप चाहते हो मैं लॉग और एंटी लॉग पे भी वीडियो लेकर आऊं, जल्दी से सभी बच्चे मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देंगे, आपके लिए वो वीडियो भी मैं ईजी से करके ले आऊंगी, ठीक है जी। उसके बाद बेटा आपके पास आता है next, this is ionic equilibrium. हमेशा जिंदगी में याद रखना, अगर आपके पास यहाँ पे वन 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 करके है तब बेटा आपको डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई करना है, नहीं तो पहले तुम्हें ऐसे C zero zero, C minus C alpha, C alpha, अगर यहाँ पे टू होता तो यहाँ पे मैं टू लिख देती, ठीक है। तो उस तरीके से बच्चा आपको इसको कैलकुलेट करना है, राइट, ओके। तो बेटा अगर मैं इस तरीके से यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे भी वन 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 तो आपके पास ये फॉर्मूला आएगा, इसको मैं सी अल्फा स्क्वायर में भी लिख सकती हूँ। नेक्स्ट आपके पास बेटा के डब्ल्यू जो है आपके पास H और OH की कॉन्सेंट्रेशन के बराबर होता है 25 डिग्री सेल्सियस, इसकी वैल्यू होती है टेन रेस्ट पावर माइनस फोर्टीन। अब बेटा आपके पास वीक एसिड आता है, वीक एसिड में भी सेम अगर आपके पास वन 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 यही वीक एसिड है तो बेटा सिंपली ये सारे फॉर्मूला आपको अप्लाई कर देने हैं, जिसमें अल्फा आपके पास डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होती है, राइट, आपके पास के डिसोसिएशन कांस्टेंट होता है, राइट, और सी आपके पास कॉन्सेंट्रेशन होती है इसकी। तो बेटा अगर आपको पी एच, पी के और लॉग सी की वैल्यूज को आपस में इक्वेट करना है तो आपके पास ये इक्वेशन आती है, आपको डायरेक्ट ये फॉर्मूला अप्लाई करना होता है। उसके बाद बच्चा आपके पास आता है सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, बेहद इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इसे पूछे जाते हैं। देखो यार केएसपी तो, तो हमें पता ही है मैम, प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट है और यहाँ पे स्टाइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक्स है और यहाँ पे आपके पास वाई है, तो ये तो यार बिल्कुल सेम उसी तरीके से जैसे हमने के इक्विलिब्रियम करा था। इंपॉर्टेंट बेटा ये आता है, दिस इज सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट और ये रहा आपके पास सॉल्युबिलिटी। इन दोनों के बीच का रिलेशन है x raise to power x, y raise to power y into x, जो आपके पास s होगा दैट इज सॉल्युबिलिटी, जो आपको गिवन हो सकती है, पूछी जा सकती है, raise to the power x plus y. Direct इस इक्वेशन को आपने याद कर लेना है, ठीक है जी। उसके बाद बेटा हम चलते हैं नेक्स्ट। अगर आपने इक्विलिब्रियम में कोई छेड़छाड़ करी तो बच्चा यहाँ पे क्या करोगे, अगर रिवर्स कर दोगे तो ये उल्टा हो जाएगा। अगर बेटा मल्टीप्लाई किसी भी फैक्टर से कर दोगे उसके बेटा raise to the power n कर देना है, कोई भी फैक्टर हो उसको बेटा ऊपर चढ़ा देना है सिर पे, बस उतना, एन हाफ हो, एन फ्रैक्शन में हो, एन नॉर्मल हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, हाफ हो, वन बाई थ्री हो, कुछ भी हो बेटा उसके ऊपर यहाँ पे एन लिख देना, ठीक है, कोई भी एन की वैल्यू हो। अब देखो अगर आप दो इक्वेशंस को ऐड करते हो तो बेटा उनके रेट उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को मल्टीप्लाई कर देना है, दो इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करते हो तो उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को डिवाइड कर देना है, आपके पास नया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आ जाएगा। नेक्स्ट आता है थर्मोडायनेमिक्स। चलो देखते हैं बेटा थर्मोडायनेमिक्स से तुम घबराते हो, कोई बात नहीं, सब कुछ ईजी कर दूंगी, ठीक है। तो देखो बेटा आइसोथर्मल मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, isobaric pressure constant, isochoric volume constant, adiabatic heat exchange होता ही नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद देखो फर्स्ट लॉ से DO is equals to D Q plus D W, याद रखना फिजिक्स और केमिस्ट्री की थर्मोडायनेमिक्स में साइन कन्वेंशन का हेर फेर है तो उसको ध्यान रखना। एज इट इज वहां पे फिजिक्स वाले को केमिस्ट्री में मत कॉपी पेस्ट कराना, ठीक है, तो साइन कन्वेंशन का ध्यान रखना। अब बेटा डेल्टा यू आपके पास इंटरनल एनर्जी है, ये आपके पास बेटा सी वी के साथ डायरेक्टली रिलेटेड होती है। डेल्टा एच आपके पास एंथैल्पी है, ये सी पी के साथ डायरेक्टली रिलेटेड होती है। सी पी माइनस सी वी बेटा आपके आर के इक्वल होता है। यहाँ पे आर बेटा आपका गैस कांस्टेंट है। बेटा देखो अगर आपके पास ये दो इक्वेशन अप्लाई करनी है, अगर आपको इक्वेशन गिवन है तो आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करोगे, डेल्टा एन जी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी। इक्वेशन नहीं गिवन, प्रेशर और वॉल्यूम बेटा आपको गिवन है तो आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करोगे फॉर डेल्टा एच। अच्छा ये वाली हमने पहले भी करी हुई है। अब देखो एंट्रोपी को एंथैल्पी से कैसे रिलेट करते हैं। अगर आप वेपराइजेशन की बात करो तो delta H of vaporisation by boiling point, fusion की बात करो delta H of fusion by melting point. Next आपके पास बेटा आता है गिब्स फ्री एनर्जी, बहुत ज़्यादा यूज होती है अलग अलग जगहों पे, आगे आने वाले चैप्टर्स में बहुत ज़्यादा यूज होगा इसका। Delta G is equals to delta H minus T delta S. यहाँ पे बेटा स्पॉन्टेनियस के लिए डेल्टा जी नेगेटिव होती है, एंट्रोपी आपकी हमेशा पॉजिटिव होती है। ये इक्वेशन जरा बेटा अच्छे से याद रख लेना। जब आपके पास क्यू है ना, दैट इज रिएक्शन कोशेंट, जब आपके पास इक्विलिब्रियम अभी अचीव नहीं हुआ, विदाउट इक्विलिब्रियम आपके पास ये है, ये आपके पास बेटा स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी है। अगर इक्विलिब्रियम हो जाएगा डेल्टा जी बेटा जीरो के इक्वल हो जाएगी, जो रिएक्शन कोशेंट है वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में बदल जाएगा, एक बराबर हो जाएंगे, राइट। तो आपके पास इक्वेशन आएगी delta G naught equals to minus two point three zero three R T log ten K Q, base to ten पे होता है लॉग हमेशा। अब देखते हैं बेटा आपके पास वर्क डन की बात करते हैं। वर्क बेटा अगर आप आइसोथर्मल की बात कर रहे हो फॉर इर फॉर रिवर्सिबल प्रोसेस, आपके पास ये V two by V one होता है, ठीक है, ये सारी same V two by V one. अगर आप प्रेशर के केस में बात करते हो तो P1 one by P two होता है, क्योंकि आइसोथर्मल के लिए प्रेशर एंड वॉल्यूम एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। अब बेटा अगर आप इरिवर्सिबल की बात कर रहे हो तो माइनस एक पी एक्सटर्नल डेल्टा वी होता है, एंड बेटा यहाँ पे आइसोकोरिक एंड आइसोबारिक के लिए ये जीरो होता है, ठीक है, जीरो होता है। बात समझ में आ गई सभी बच्चों को? सभी बच्चे बता दो क्या समझ में आ गई? अब देखो बच्चा, आप मेरी एक चीज को जरा ध्यान से सुन के जाओ। यहाँ पे आज रात को 12 बजे आपको 11:55 पे ही आ जाना, हम 11:59 पे आ जाएंगे। तुम्हें एक धमाकेदार चीज आपके प्यारे से गौरव सर यहाँ पे देने वाले हैं। तो देखो यार सभी बच्चे बहुत ही धमाकेदार चीज़ है, यहाँ पे मिलेंगे और वो खुशी को सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। एंड एक और चीज़ बेटा, टेंशन मत लेना कि मैम ने सिर्फ क्लास 11 के फॉर्मूला रिवाइज करा दिए, मैम ट्वेल्थ के कहाँ है, टेंशन मत लो, मैं यहाँ पे हूँ ना, मैं आपको ट्वेल्थ के भी formulas रिवाइज करूंगी। लॉग और एंटी लॉग का अगर आपको चाहिए कि मैम अलग से वीडियो बना दो तो बेटा कमेंट सेक्शन में लिख दो, ठीक है जी, फिर वो भी वीडियो आपके पास आ जाएगी। So all the very best, मिलते हैं आज रात को शार्प 11:55 पे आप चैनल पे आ जाओगे, 11:59 पे हम आ जाएंगे। ऑल द वेरी बेस्ट बेटा, सी यू ऑल।